असलाम अलेकूम और जटपट बनने वाली ये रेसिपी है कि अगर आपके पास टाइम कम हो और जल्दी से कुछ बनाना हो तो सिर्फ 15 मिनिट में ये मटर चावल रेडी हो जाते हैं और टेस्ट में इतने मज़िदार होते हैं कि आप अपने महमानों को और दावतों में भी इ कर्टे हैं तो सबसे पहले हम पेंड में फाकॉप और लेंगे अब दो लैसन की क्लोफ्स को मैं इससरा से क्रेइट करके डाल रही हूं आप डूप जाये तो इसको पार छॉप पी करके डाल सकते हैं लेकिन यहां पर हमें लैसन का पेस्ट यूस नहीं करना है इसी तरह से ल और ऐसी मैंने थात्ति काली मरेशल है यह डालेंगी इसमें आप 2-3 काले लाउंग आ लिए आ लाउनको बी Dust फ्राइब कर लेंगे आ यह मैंने आद किलो मठे लिए तो यह डालोगी और इसको भी dato से इन मिनिट के लीए rolling करेंगी अब इसमें मैं एक गिलास इतना पानी डाल रही हूँ इसी के साद इसमें एड़ करीए वान टीबल स्पून जितना नमक आप लोग टू टेस्ट एड़ करिएगा अब इसमें एड़ करिएगा आजीनो मोतो इसको बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इन चावलों में तो इसको बिल्कुल स्किप मत करिएगा जरूर अट करिएगा और बस अब हम वेट करेंगे एक उबाल आने का तो यहाँ पर यह एक उबाल आ चुका है और अब इसमें हम एट करेंगे चावल और चावल यहाँ पर यह मैंने 600 ग्राम लिये हैं और इसको मैंने 15-20 मिनिट की लिपी को लिया था और यहाँ पर यह मैं बासमती चावल यूज कर रही हूँ इसको हम मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम एक गिलास मज़ीद पानी डालेंगे आप तो जो चावल यूज करेंगे उसकी मुदाबिक पानी डालीगा क्योंकि हर चावल का पकने का टाइम अलग होता है और अब इसको हम कवर करके रखेंगी कि जब तक इसका पानी ड्राइना हो जाए तो तकरीबन 6-7 मिनट लगे हैं और जो चावलों का पानी है वो ड्राइ हो चुका है और अब इसमें मैं फूट कलर डाल रही हूँ और इसके बाद इसको दुबारा से कवर करके रखूंगी दम के लिए तकरीबन 5 मिनट के लिए इतने में हम इसकी चत्नी को रेड़ी कर ले... चत्नी मेनाने के लिए मैंने ये दू तपी माटर लिए और उनको पीसे इसमें कट कर लिया है ये चीक लॉफस मैने गार्लिक के लिए ये डालेंगे वन टीउस्पून नमक डालेंगे टू टी स्पून जीरा डालेंगे और हाफ टेबल 스ciendo पे इसमें कोटि हुए लाल मिर्च ठालोंगी और इसमें आप थोड़ा साम पाय डालेंगे और इसको ब्लेंट कर लेंगे इस चट्नी में आप कोटि हुए लाल मिर्च की जगए तो फ्रेश वाली गूल लाल मिर्श भी यूज़ कर सकते हैं, और कश्मीरी मिर्श भी यूज़ कर सकते हैं, दोरों के फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, तो बस ये चटनी हमारी रेडी है, तो यहां पर चावलों को भी दम लग चुका है, तो मज़िदार से और जटपर स हमारी मटर चावल बिल्कुल रेडी है, हम इसको डिश आउट कर लेते हैं, और जो चटनी हमने मनाई थी, उसके साथ हम इसको सर्फ करेंगे, और इसके साथ आप हरी बारी चटनी को भी सर्फ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती है, तो आप भी इस रेसिपी को आप, शुसक्कर सकते हैं